दोस्तों मैं notice कर रहा हूँ, आप मैंसे बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो कि फोरेक्स मार्केट में काम तो करना चाहते हैं, बट लीगल वे में काम नहीं करना चाहते हैं, क्यों समझाता हूँ, देखो ये total profit बना within 30 lots, मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पर मैंने entry की 82.34 के उप simple concept 10 paisa strategy, आप कोगे यार यह कई से, भाई, 3000 का profit, कुछ नहीं किया, कुछ खास, मैं आपको बोलना चाहूँगा, कुछ ऐसा खास नहीं किया, कि मैं आपको बोलू, मैंने बहुत जादा खतरनाक चीज़े की हैं, and यह 3000 रुपीज, कोई बहुत बड़ी amount भी नहीं है, मैं जा आती किया, आप खुद common sense लगाओ, आपको basically मैंने बताया कि चुप चाप, अभी देखो, यहाँ पर जो मैं वीडियो क्रेट कर रहा हो ना, so normally 4.37 मिलेट हुए है, और और कोई opportunity मुझे नहीं दिखरी, again, बढ़ना मैं अगें यहाँ पर entry कर सकता था, बट हमारे 3000 का profit book हुआ मैं चला अपना घर, simple सी बात है, यह है काम करने का simple and straight forward तरीका, एक single trade है, कोई बहुत जादा trade नहीं है, over trading नहीं है, बहुत सारे लोग बोलेंगे, कि बढ़ी 10 पैसे के इंदर कितना कमाल होगे, तुमको 10 पैसे की power पता ही नहीं है, देखो, यहाँ पर जो entry हुई ना, 34 पर correct entry हुई है, कुछ नहीं किया, यहाँ पर entry होने के बाद में एक limit order डाल दिया, limit order किया, 10 पैसे उपर का limit order, अब आप देखो, मैं 82.40 पर निकल गया, बहुत सारे लोग बोलेंगे, यह तो 42 तक गया, 45 तक भी जाता, 10 पैसे कितना होता है, यह इतना सा 10 पैसा, यह target अच 10 बच के 6 मिनट पर trade डाली गई थी, 12 बच के 7 मिनट पर trade automatically exit हो गई, limit order डाल के रख दिया था, आप भी यह चीज कर सकते हो, आप office में रहते हो, 10 lot में काम करके देख लो, 5 lot में काम करके देख लो, simple सा concept है, लोगों को चीए quickly और बहुत ज़्यादा पैसा, then definitely वो गल्ट जग broker calculator है, जो best broker count होता है, जिसके link मेंने description हो डाल भी रखी है, मैं गया currency के उपर, यहाँ पर हम brokerage calculate कर रहा है, brokerage मतलब कितने पैसे कटेंगे, कितने पैसे लगेंगे, वो देख लेते हैं, यहाँ पर मैंने currency चूज की, तो भई, 82 का price चल रहा है, 82 point, like 34 पर मैंने entry किया, buy किया ह और 82 point, 44 पर मैंने exit किया, 4400 पर मैंने exit किया, अगर मैं एक lot में काम करता, तो मुझे सीधा 1000 रुपे, sorry, 100 रुपे का profit होता, 100 रुपे में क्या होता, मेरा brokerage कट जाता, मेरे taxes and charges कट जाते, तो भई, 50 रुपी हाथ में आते, देखो, यहाँ पर पूरा game ना number of lots का है, लोग ग पूरे दिन की income निकल सकती है, अब इसके पीछे में एक zero और लगा दूँ अगर basically, तो काफी लोगों के महीनी की salary भी निकल सकती है, 10,000 रुपे जो कमाता होगा विचारा, उसके लिए तो यह बहुत बड़े amount है, simple सी बात आपको समझनी है, zero की कितनी power होती है, और 10 पैसे क यह कितनी power होती है, अब देखो मैंने यहाँ पर 30 lot में काम किया, 30 lot में जो entry गई है, वो simple सी बात है, क्या entry गई है, तीन हजार का profit यहाँ पर दिखाई दिया, आपको कितने बचे, भाई देखो 3,000 में से, आप अगर nifty bank nifty में काम करते हैं, तो आपको ज़्यादा charges लगते ह बट यहाँ पर आप देखो कितने पैसे लगे मेरे, 30 lot के अंदर 107 रुपे मेरे कट गए, टोटल 2890 पर माल लेता हूँ, इतने पैसे मेरे account में add होने चाहिए, बात खतम, इस से ना तो एक चवन्नी जादा, ना इस से एक चवन्नी कम, simple सी बात है, इतना पैसा मिल गया, बा अगर 500 की बात करों, तो कितना बैठा, देखो ध्यान से, यहाँ पर हम आते हैं, 34 पर था, तो कितना हो जाएगा 500 जोडेंगे, तो इसमें 39, तो भाई, 30 lot के अंदर कितने बनते हैं, हमारे 1500 रुपे बनने चाहिए, mathematical calculation के जाप से 1500 बनने चाहिए थे, टोटल 107 रुपे कट 1300 रुपे आपके जेब में आ गए, और एक बात ध्यान रखना, जितना चोटा target, मैं आपको पहले भी एक concept clear करा चुका हूँ, जितना चोटा target होता है, देखो, सबसे important बात market में पता है क्या होती है, loss नहीं होने दूँगा, क्यों नहीं loss नहीं होने दूँगा, समझो, अग चले जाते हो, मेरे भाई, आप उन लोगों से बहुत आगे निकल जाओगे, जो लोग महीने के 300 के 300 दिन job करते हैं, ठीक, और पैसे कमाते हैं, क्यों आप वही achievement 8 दिन में कर पाओगे, अब जो बचे वे आपके कह सकते हो, 22 days बचे ना आपके जो extra, वो आप क्या कर सकते हो, अपनी skills को improve कर सकते हो, ठीक, ऐसा नहीं है कि trading की skill को improve करो यार, बहुत सारी ऐसी skills हैं, आपको पता होगा, job करने वालों के साथ में, क्या conditions आती हैं, उनको नए-ने चीज़े अपग्रेड करनी पड़ती है, जैसे कि मैं अपनी बात करूँ, मैं technical person हो, like मेरी degree जो है, वो technical field से अंदर upgradation करनी ही करनी पड़ती है, हमेशा, लोग सोचते हैं कि हमने like अपनी skills की बात करें, लोग हमेशा सोचते हैं कि हमने 10th pass की 90% mark से, हमने 12th pass की 90% mark से, भाई आपने degree ले ली, कोई भी degree मैं कहता हूँ, चलो 90% से ही ले ली, उसके बाद कोई सोचता हो कि पढ़ा ही नह हाँ पर महीने में 21 दिन तो वैसी market खुलती है, 8-9 दिन तो छुटती रहती है, 10 दिन आप काम करते हो, भाई, accuracy, most important आजाता है, accuracy, मेरा main focus दो को मैं पहले ही बोलता हूँ, एक लाग से कई में एक लाग दो कमा के तुमको बताऊंगा, नहीं कि एक लाग से एक लाग कमाने है मेरा main fundamental theory क्या है, अपनी target छोटा रखा जाता है, अपनी quantity को दिमे दिमे 20 slot से 30 slot पर shift कर दिया, 30 से 40 पर कर दो, 40 से 50 पर कर दो, आपको गर गिर गया तो, उसके लिए आपके पास में fund available है, tension नहीं होती, ये चीज में पहले भी कहीं बार बता चुका हूँ, आपको दो चीजे ध्यान रखनी है, दो तरीके की strategy होती है, कुछ poppet लोग ऐसे होंगे, जो इनको एक count कर लेता है, एक तो होता है stop loss, ठीक, दूसरी होती है strategy averaging, ठीक, ये दो अलग-अलग चीजे हैं, इनको एक मतमान लेना, इस top loss की बात करें तो equity market, ठीक, future market, निफ्टी बैंक, निफ्टी की market, यहाँ पर आपको stop loss ही use करना पड़ता है, पता है क्यों, क्योंकि यहाँ पर जब आप trade करते हो ना, था fund की जाधा requirement होती है, high fund required होता है, उस condition में आपके पार जाधा पैसा नहीं होता कि आप बार-बार-बार-बार averaging strategy यूज कर पाओ, बट मेरे भाई, जब हम currency में काम कर करते हैं, यहाँ पर बहुत ही कम fund के अंदर हम एक अच्छा खासा leverage मिलता है, 40 times का, इसी कारण आप यहाँ पर focus करना averaging strategies पर, not stop loss strategies, stop loss में क्या होता है, touch हो जाएगा और आपका pop it cut जाएगा, उस से गंदा feel आएगा, मालो आप 1000 रुपे कमाने वाले थे ना, और आपके stop loss touch हो आप तालिया बजाते हैं, बहुत अच्छे मैंने profit gain कर लिया, मैं बोलना चाहूंगा, profit हो या loss हो, जिस दिन आप इन दोनों को manage करना सीख गए, psychologically, like खुशी ना दुख, then उस condition में आप एक अच्छे खासे trader बन सकते हो, long term में आप यहाँ पर बाते कर सकते हो, मैं देखता क्या है, stop loss लगाना ही लगाना पड़ता है, एक्विटी मार्केट हो गई, कितने stock को average कर लोगे, मर जाओगे, stock को average करते करते इतना गिर जाता है, कोई-कोई stock मेरे भाई, ऐसे निफ्टी बैंक, निफ्टी की बात है, और commodity की तो बाती ही मत करो, वहाँ तो एक lot खरीदने मे लग जाते हैं, तो कितना पैसा चीए होगा, उसको average करने के लिए, तो वो fundamentally बहुत गंदी strategy count होगी, क्या averaging कहां पर, इस जगा पर, तो कोई भी question ये मत डालना नीचे, कि averaging क्यों करते हो, stop loss क्यों नहीं लगाते हो, मेरे भाई, stop loss उस जगा पर लगाया जाता है, जहां पर leverage क power कम मिलती है, आपको पता होना चाहिए, कि equity market में five times का leverage मिलता है, बस अगर आपके पास में मालो 100 रुपे हैं, तो आप क्या कर सकते हो, मतलब आप 100 रुपे का product खरीदना चाहते हो, तो आपके पास 20 रुपे होने चाहिए, समझ रहो, ये है fundamental, इसी तरीके से आप bank nifty के पर चड़ावा चड़ना ही है, उसको average नहीं कर सकते है तुम जादा, future की बात करो तो उसको तो करने की सूचना भी मत, because वहाँ पर इतने जादा fund की requirement होती है, आप वैसे ही नहीं कर पाते हो, then उसके बाद में nifty की बात करें, nifty के अंदर भी ये ही fundamental theory implement होती है, वहाँ पर stop loss उसका use करना ही करना पड़ता है, commodity market में भी बहुत fund required होता है, को common sense की बात है, मैं कोई हाँ rocket science की बात नहीं कर रहा हूँ, अगर आपके पास common sense है, तो आप खुद समझ सकते हो, क्यों मैं averaging strategy को follow करना prefer करूँगा, ना की stop loss strategy, ये दो अलग-अलग strategy है, तुम दोनों को एक एक lot कितने का हुआ, फिर एक हजार डॉलर की बात करें, 82 का चल रहा है, तो 82,000 रुपीज में आपको एक lot मिलता है, और एक lot आप खरीदने के लिए जाते हो, तो कितने का मिल जाता है, केवल 2000 रुपे में, बहुत सारे लोग कहते हैं, 2000 में मैं एक ही lot में काम करेंगा, चुपावा रहता है, ध्यान रखना, असली चीजों को छुपा के रखा जाता है, वही चीज मार्केट में ये चीज आ जाती है, आपने देखा होगा ना, पपीते के पेड़ के उपर जब पपीता आ जाता है, ठीक है, उस condition में उसको ढख दिया जाता है, ताकि लोगों की क्या, taxes, charges, brokerage, इधर का charge, इधर का charge, CB charge, इधर का, सब कुछ यहाँ पर बनता है, और लोग यहीं पी काम करते हैं, और करके जो असली कमाई होती है, एक्सचेंज को यहाँ से होती है, यहाँ से कोई ऐसी करोडों की कमाई नहीं होती, यह जो है ना, इसको मैं currency को बोलू, तो hedging instrument है यह, हम जैसे लोगों ने इसको trading instrument बना रखा है, because यह easy way है money earn करने का, अब आप देखो एक lot जो 80,000, 82,000 की चीज है, वो आपको केवल 2000 में मिल जाती है, आप 10 lot में बात करोगे, तो 10 lot का मतलब समझते हो, 8,20,000 रुपे का product, आपको 10 lot कितने में मिल रहा है, यहाँ पे या फिर ना की जाए, answer नीचे comment box में डालना जरूर मैं देखना चाहूंगा, कितने लोगों को यह concept clear हुआ, कि भाई हम लोगों को currency में, currency में averaging strategy यूज करनी होती है, अब देखो जैसे यहाँ पे entry हुई, यहाँ पे बात की जाए, entry कर लिए, करने के बाद में profit gain कर लिया, य यहाँ पे हमें 2800-2900 का profit gain हो गया, बहुत अच्छा तालिया, आपको एक चीज बताना चाहूंगा, आपको पता करना कितना margin मिलता है, तो यह website है, इसके link में नीचे pin comment में भी डाल रखिये, वहाँ पे आप जुरूधा पे click करके जा सकते हो, यहाँ पे क्या करना है, इधर click करो, इस dot के उपर, और margin calculator पर जाओगे ना, तो मैं खुद अपनी तरफ से नहीं बोल रहा हूँ, यहाँ पर आप देखो, equity future में कितना margin मिलता है, केवल और केवल यहाँ यहाँ लिखा है, 20%, 20% का मतलब होता है, 5 times, चीक है, आप दूसरी जगा आओ, यहाँ पे commodity में आओ, तो commodity में आप देखो के भाई, यहाँ पे तो हाल ही ऐसा है कि delivery में ही आपको लाख रुपे की जरूत पड़ेगी, कोई खास margin नहीं मिलता delivery के अंदर, उसके बाद में equity में बात करें, तो equity में भी वोई चीज है, 5 times का leverage मिलता है, बस, 20%, महलों आप 100 रुपे का product खरीद रहे ह तो आपको वहाँ पे 20 रुपे देने ही देने पड़ते हैं, इसी तरीके से हम बात करें currency में, तो currency में सबसे highest है, जो लिखा नहीं है, आप खुद common sense लगाओ, लिखा क्यों नहीं, इन लोगों नहीं, यहाँ लिखना चाहिए, लोगों को दिखना नहीं चाहिए, इनको भी डालता, तो यहाँ पे क्या है, इनका taxes, charges, यह सब मिलाकर क्या होता, मैं करोड़ पती बनूँ ना बनूँ, रोड़ पती जरूर बन जाओंगा, धीमे, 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 तो वो condition समझनी है, और मेरे जितने भी subscribers है न भाईयो, आप तो समझ जाओ, इस बात को, कि क्यों currency market best count हो common सी बात है, अगर यह अभी break करके, अभी आप देखोगे, अगर इनीचे गिरकर, 82 तक आ जाता ना, मैं इसको again इसमें buy entry add करता, plus 30 lot, 60 lot होते, और 10 पैसे की movement का मतलब होता है, 6000 रुपीज का profit आता, simple सी बात है, और यह सारी चीज़ें धीमे, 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 आप समझ जाते ह जब trade करते हो, otherwise दूर से खड़े हो के तालिया बजाना, और उस चीज़ को खुद करना, और उस rules and regulations को implement करना, then different, different चीज़े हैं, और मैं मजाग मजाग में बोल भी देता हूँ, like मेरे जो group members हैं, नीचे discord आप देख पा रहे होंगे, normally होता क्या है, मैं मजाग मजाग में बो जब उसको concepts clear होता है, then वो कुछ भी कर सकता है, concepts clear होंगे, वो 10 lot में काम कर रहे है, उसको पता है, पैसा मेरे पास रखावा है bank में, वो तब तक नहीं लाता, account में पैसा, जब तक उसको बंदे को concept clear ना हो, but concept जिसके clear है, उसके लिए easy हो जाता है काम करना, और भाई मेरे त कोई दिक्कत की बात नहीं है, अब यह ऊपर जाए, नीचे जाए, अपने पर कोई फरक नी पढ़ना चीए, कहीं जा रहा है, भाई तु जहां जाना चाहता है, चला जा, नीचे गिर रहा है, नीचे आ रहा है, वापस आजा, entry फिर पकड़ लेंगे, फिर से बाय कर लेंग ठीक, देखो, उसी प्राइस पे आ गया, 10 पैसे का मुवमेंट लेकर, वापस उस प्राइस पे आ गया नहीं आ गया, अब खुद देख सकते हो, entry करके, अगर मैं बैठा रहता है, मूझ खोल के, ना, जी मैं तो पूरा का पूरा 20 पैसे का टार्गिट लेना चाहता हूँ, यह आपको समझना पड़ेगा, सोचो किसी की शमता है, मादलो किसी को मैं कहता हूँ कि तुमको कोई बुक पढ़नी है, उसकी शमता है दिन में 2 पेजिस पढ़ने की, उसको मैं बोलू भाई 200 पेज पढ़, क्या होगा, वो बंदा 2 दिन में दम तोड़ देगा, समझ रहो, यह चीज हमें नहीं करनी है, यही चीज मैं यहाँ पे बोलूँगा, जब हमें पता लग गया, कि भाई, USD INR की जो वैल्यू है, वो दिन के अंदर 10 पैसे से लेकर, 20 पैसे तक की मूवमेंट आती है, और कोई extreme news आ जाती है, बहुत गंदी वाली मूवमेंट आ जाती है, दन खुद common sense लगाओ, जो चीज 10 पैसे की मूवमेंट कह रही है, बाई, मैं तुम चाट देखो, तुम रीडिंग करो, तुम को समझ में आएगा, कि मैं तो 10 पैसे तक की मूवमेंट दे देता हूँ दिन में, आप लेना चाहो तो ले लो, मैं कहता हूँ 10 को छोड़ो, मैं तो आपको पहली बोल चुका हूँ कि currency market, currency market वो market है मेरे भाई, जहां पर like कह सकते हो, आप क्या कर सकते हो, fund की बात करूँ, तो आपको 40 times का leverage मिल गया, ठीक, time की बात करूँ, आप 12-12 मन्त आगे के contract note में काम कर सकते हो, ठीक, कैसे सर्च करना होता है, 12 मन्त contract note कुछ नहीं है, ज beauty मतलब future, तो यह मई मन्त का future, यह जून मन्त का, यह जुलाई मन्त का, August, September, October, November, December, यह मैंने December का add कर लिया, अब बहुत सारे लोग बोलेंगो, December में volume है या नहीं है, भाई, इतनी volume है तुमारी दाल गल जाए, समझ रहो, यह देख रहो, यहाँ पर थोड़ा सा difference है, 12-25 है बहुत बड़ा करोडों का नुकसान नहीं हो जाएगा, यहाँ देखोगे, so quantity कोई sell कर रहा है, तो कोई buy भी कर रहा है, quantity इतनी है, कि आपकी दाल गल जाए, अरे आपको अपना profit देखना है, यह पूरे मौले का profit देखना है, मैं देखकर हैरान हो जाता हूँ, लोग कहते है volume काम है सरची, volume नहीं है, रोना, समझे रहो, volume नहीं है, और करने वाला यहीं game खेल जाता है, वो पैसे कमा के निकल जाता है, तुम पोपट की तरह देखते रह जाते हो, जीज मैं तो volume ही नहीं थी, कैसे कर दिया, कर दिया मेरे भाई, कर दिया, बुद्धी चलाई, और सद किया रहा है, volume नहीं है, यह 3200 quantity और 2500 quantity तुम कितना करना चाते हो, 10 lot, 20 lot, 50 lot, 100 lot, 200 lot कर लो, किसने रोका है यहाँ पे, यह चीजे ना, यह रोने वाले जो लोग होते हैं, volume नहीं है, international forex market में तो unlimited volume है, भाई, तुमने कद्धू में तीर तो मार नहीं लिया, वाँ पे काम करके सोचने वाली बात है, और nifty bank nifty में इतनी volume है, क्या कर लिया, तुमने वाँ पे काम करके, मैं तो यह चीज़ पूछना चाहूँगा, आपसे simple सी बात, तो वो लोग जो ही रोते हैं, volume नहीं है, हम क्या करेंगे, तुम कुछ नहीं हो पाएगा, तुम से तुम कुछ मत करो, यहाँ देखो, JPY के अंदर इतनी volume है, तुम अपनी डाल कल आ सकते हो, simple जी बात है, और कोई बहुत बड़ा price में difference नहीं है, 0.6950 और 0.70, कोई बहुत बड़ा करोडों का difference नहीं आ जाता है, तो भाई, आपको तो अपनी अधिको, मैं आपको एक जीज़ बताता हूँ, सब के दिखाओ, गांदी जी जाएंगे कैसे मुझे बताओ, problem आए, नुकसान हो जाए ना, मुझे बताना कैसे नुकसान हुआ, काम तमी से करना है, ऐसा नहीं कि मतलब आख मीच के अंधा धून काम कर रहे हो, देखो कहाँ पे support zone, कहाँ पे resistance zone, कहा option selling करनी चाहिए, कहाँ पे ह हमें counter trade लेनी चाहिए, यह कुछ concepts होते हैं, simple सी बात है, 5 lot में काम करोगे ना, तो maximum time green ही निकलोगे, और महीने में अगर आप 5 lot में 10 दिन भी trade कर रहे हो, और 8 दिन भी मैं कहता हूँ green हो जाते हो, भाई 4,000 रुपे बनते हैं, 4,000 रुपे कितने का fund use किया है, आपने 5 lot के अ बहुत सारे लोग काम कर रहे हैं, market के अंदर मैं आपको बोलना चाहूंगा, जो लोग आपको nifty bank, nifty की बाते बताते हैं, मेरे भाई, background में वो लोग भी currency market पे काम करते हैं, क्यों करते हैं, because they know कि एक stable income source है, अब देखो बहुत सारे लोग क्या करेंगे, कहेंगे हम तो option buyer है ठीक है, तो option buying तो हम लोग करते नहीं है, buying में क्या है, यहाँ पे buying पे एक lot कितने का आया, 315, मैंने का 10 lot की बात करूँ, तो देख लेते हैं, 10 lot में कितना fund लग गया मेरा, यहाँ पे, कह सकते 3100 रुपे के अंदर, बट मैं यह क्यों करूँगा, मैं तो option seller बंदा हूँ, त इनके अंदर losses होने के chances ना के बराबर हैं, और losses हो भी जाएं, तो हम लोग क्या करते हैं, उन losses को buy side पे shift कर सकते हैं, strategies के part होते हैं, आप खुद common sense लगाओ न, आपको option selling करने के लिए तनी best opportunity मिल रही है, और फिर भी अगर आप poppet बन जाते हो, देखो मैं मजाग मजाग में pop अपर तक भाग गया, अब मैं रोने लगू, मेरा poppet कट गया, यहाँ पर नहीं आपाया, मैं यहाँ पर ले नहीं पाया, यह चीज़े नहीं करनी हैं, हम लोगों को अपने rules बांदने हैं, 10 पैसे का मतलब 10 पैसे, लो निकलो, intraday करना चाहते हो, delivery में कर रहे हो, पड़ी र उसको बोलते हैं, wait करना, उसको बोलते हैं, wait करना, समझ रहे हो, ऐसा नहीं है, आपने यहाँ पर trade डाली, बस मैंने trade डाली, तुरंत यहाँ जाओ, टच कराकर मेरा target अचीव कराओ, और फिर वापस वाहिजान वापस आजाओ, हम फिर आपके अंदर entry करेंगे, यह हमारे घ गेम खेल रहे हैं, और कुछ भी नहीं है, लोग सोचें, इसको कोई हिला सकता है, डुला सकता है, भाई, नहीं कर सकता, यह पहले ही clear कर लीजिए, तो international forex जो कर रहा है बंदा, like मेरे पास आज एक और एक client थे, उनका कहना था, कि भाई, ऐसा कुछ rule है, कि कोई इनसान अग पर अपना account दे देता है, तो broker जो होता है, वो IP address पकड़ देता है, वो एकदम गलत चीज़ है, मैंने चेक किया, ऐसा कुछ नहीं होता, मेरे पास में काफे सारे client ऐसे है, जो copy trading करते हैं, तो copy trading वो दुबाई में है, सिंगापूर में है, मलेशिया में है, अब कोई कहने बढ़ जाने, नहीं चीए, अब यहाँ पर 30 lot के अंदर losses होते भी, कितने होते, मैं कहता हूँ हो के दिखाए, simple सी बात है, गांदी जी जा कर दिखाए, ये concept simple सी बात आती है, मैं बार-बार practice कर रहा हूँ, इस वए से मुझे पता है, मैं ये word बोल पा रहा हूँ, बढ़ अ बजबाओगे, simple सी बात है, नौकरी में जाओगे, तो वहाँ तो भई बोस तुमारी band बजागे रखता होगा, कि ये काम कर लो, वो काम कर लो, खुश करने के चक्कर में बोस को इतना काम किया जाता है, कि Saturday Sunday बरबाद हो जाता है, यहाँ ऐसा कोई धंदा नहीं है, यहाँ ट्रेड डाली, दो गंटे में प्रॉफिट बुक हुआ, प्रॉफिट बुक हो कि वह आपकी अकॉट में खुद बाखुद आ जाएगा, बाकि टाइम आप जो करना चाते हो, कर सकते हो, simple सी बात है, आप अपनी skills पर फोकस कर सकते हो, ताकि आने वाले future में आपके सामने बोला था, आप क्या कर सकते हो, मैं यहाँ पर आपको बता देना चाहूंगा, यह नंबर है पहली बात तो, अगर किसी के माइन में कोई question है, किसी तरीकी का, फोरेक्स मार्केट के बारे में, और वो भी legal वाले में मैं काम नहीं करता, मेरे भाई, मेरा concept, अभी भी अगर मेर और वो तो legal ही नहीं है, तो यह बात concept को clear कर लिजेगा, तो यहाँ पर मैं अपना number दे रहा हूं, 9837482890, second number है 8077521043, आपके mind में कोई भी question होना, यहाँ पर high करके message डालना, अपना question डालना, मैं यह मेरे team जो भी available होंगे, आपको reply जरूर देंगे, ठीक है, then second point हम लोग क्य करते हैं, संडे के टाइम पर, संडे के टाइम पर हम लोग क्या करते हैं, live class रखते हैं, एक discord server के ओपर, discord server होता क्या है, discord server एक app है, जो कि आप phone में और laptop में install कर सकते हो, free of cost, वहाँ पर हम mainly psychological topic होते हैं, उन topics के बारे में discussion करते हैं, और वो class का timing जो होती है, वो रात के साड़ करके बता सकते हो, कि भाई, मैं join हो चुका हूँ, common सी चीज़े, मैं काफी सारी चीज़े अपने whatsapp status पे भी लगाता रहता हूँ, आप चाहो तो वहाँ पर join कर सकते हो, ठीक है, बाकी आप लोगों के mind में कोई question हो, तो नीचे comment करके, यहाँ आपे number पर comment करके, फूस सकते हो कोई ऐसी problem की बात नहीं आती है, सो इसी के साथ मैं दोस्तो आज की वीडियो बंद करता हूँ, देखो simple सी बात है, मेरा main focus मैंने बता दिया आपको, मेरा main focus दिन के 50,000 कमाने पे है ही नहीं, मेरा main focus तो इस पे है ही नहीं, मेरा main focus है चाहे भाई, दिन के 5000 आ रहे हैं, बट व मुझे तो दिन के 50,000 कमाने हैं, पता लगा लेने के देने पड़ गए, market वो जगा है, जहाँ पर आपके पास experience होगा ना, then market आपको पैसा देती है, मैंने एक interview देखा, एक बोल रहे थे एक trader, अच्छे trader हैं, वो कहता है कि उन्होंने market में ऐसे ऐसे लोग देखे हैं, दिन क दो लाग, पांच लाग, छे लाग तक कमाते हैं, दिन दिन के निकाल देते हैं, क्योंकि वो ब्रोकर के साथ connect हुए होंगे, उनका कहना है, वो लोग 10 साल, 12 साल का experience हैं उनके पास, जब वो दिन के 2 लाग, 5 लाग, 6 लाग कमाने की capacity generate कर पा रहे हैं, मैं कहता हूँ, कोई ए ट्रेडिंग के अंदर, simple सी चीज़ है, और बहुत सारे लोग मेरी तरह होता है, मेरी तरह means introvert होता है, मैं basically अकेला रहना जाधा पसंद करता हूँ, खुद के साथ में जाधा positive रहना पसंद करता हूँ, because मुझे फालतो की चीज़े करने का वो scene नहीं है, कि चलो जी घूमने चलो जी यह करने जा रहे है, नहीं, productivity जरूरी है, आपकी age अगर 20 से 30 के बीच में है, then definitely आपको यह बार समझनी पड़ेगी, कि अगर आप जो चाहते हो, आप वो achieve नहीं कर पा रहे हो, तो बाई अपने बच्चों पर force तो नहीं कर सकते हैं, कि बच्चों मैं नहीं कर पाया तुम कर ले ना, बच्चे कहेंगे पपा तुम से तो होना पाया, हम से करवा रहे हो, वही चीज मैं आपको बोलूँगा, starting अगर आप introvert हो, आपको ज़्यादा लोगों से बाते करना पसंद नहीं है, आपके पास में ज़्यादा समय भी नहीं है, कि आप लोगों के साथ introvert की जगा extrovert बढ़ने की कोशिश करोगे, then trading best business count होता है उन लोगों के लिए, और ये दो लाग, पांच लाग, शे लाग, मैं जानता हूं कि एक टाइम ऐसा भी आएगा, दस साल, पांच साल, आरे भाई, कूई दिक्कत की बात नहीं है, कौन सी ऐसी नोकरी होती है, जिसमें experience होता है, so I wish कि यार ये level पर पहुँचने के लिए, चाहे हमें 10 साल लगाने पड़ जाएं, कोई दिक्कत की बात नहीं है, लगाएंगे, reason है, ये जो middle class वाली life होती है, break करना है, break करना है, तो कैसे करना है, common सी बात है, अपनी आपको change करना है, simple सी बात है, दूसरे की कोई मतलब ऐसी चीज़ रणा, खुद को change करना है, then definitely ये दिन भी कभी न कभी तो आएगा न, so I wish आपकी life में भी ये दिन जल्दी आ है, तो इसी के लिए trading को focus जरूर करना है, आने वाला future trading का है यार, कोई कहने लगे न, ये business में competition बहुत है, मैं मजाग मजाग में अपने client को ब ये लोग skills सीख जाते हैं, तो भाई, इंडिया से बाहर से जो पैसा आएगा न, तो economical superpower हम बनते भी जा रहे हैं, और आने वाले future में, अगर हम financially थोड़ इसी stability लाएं, मैं कहता हूँ, फालतों की degree, कि ये civil engineering, ये वाले engineering, ये degree, फालतों की degree क्यों बोल रहा हूँ, because यहाँ प वो degree लेने से अच्छा है, अब financial freedom कैसे मिलती है, finance को फूरा final topic बनना चीए, financially conditions पता होनी चीए, लोगों का finance न इतना बुरा है, इतना बुरा है, मैं देखकर कभी-कभी हैरान हो जाता हूँ, ये बंदा कितना बड़ा pop-up है, बंदा कहता है, मैं 5 लाग का loan ले रहा हूँ, म इसे दोगे, लोग ऐसे हैं, financial knowledge zero, ठीक, इसी तरीके से मेरे पास न, अभी मैं बताता हूँ, दो दिन हो गए, दो दिन हो गए, दो दिन पहले कोई app है, जो कि loan provide करता है, app का कहना है, मुझे वो बताता है, मुझे वो समझाता है, देखिए सर जी, मैंने का जी बताइए, कौ पैसे कमाते तो होंगे, बटन पे एकदम initial amount नहीं है, मैंने का, जी है, बताइए, कहते हैं, ऐसे लोग होंगे, जिनकी आप मदद करना चाहेंगे, मैंने का, भाई, मैं तो चैनल पे वीडियो बना रहा हूँ, इसका मतलब मददी हो रही है, common सी बात है, financial knowledge gain हो रही है, उसस simple बात, no bakwas, बंदा कहता है, काम करते हैं, हमारे पास नहीं पर्मोशन है, आप क्या कीजिए इस एप को, लोगों को बताइए, इस एप को login कीजिए, मैंने का, एप क्या है भाई, कहते है, XYZ कमपनी का एप है, मैंने का, क्या होता है, करता है, कहते है ये न, loan देता है, मैंने पैसे से ट्रेडिंग नहीं की जाती, और ये अगर मैं अप का पर्मोशन करने बैठ गया, तो नीचे गालियों की जो भरमार होगी न, वो गालिया मैं तुझे ट्रांसफर करूँगा, स्क्रीन शॉट के साथ, हसने लगा, मैंने का, भाई, ऐसी चीज़े तू भी मत करियो, लओन के पैसे से कभी काम मत करना, ये चीज मैं पहले ही बता देता हूं, और ये फटजी अब जो होता है, पर्मोशन तो छोड़ो, लोग इसका पहले से इसकी बैंड बजा देता है, ये फटजी आप जो होता है, ऐसे एब ज लोओन पूर्वाइड करते है भाईई हो, ये डाली हुई है, आप जाके Discord server जोइन कर सकते हो, for free education कि कैसे वहाँ पे आपको psychological topic के ओपर बाते की जाती है, comments ही बाता जाती है वहाँ पे आप easily like कह सकते हो 100 plus members, वहाँ पे easily available हो जाते हैं जो भी class attend करते हैं, तो आपको करना क्या है, Discord open करना है नीचे की तरफ और laptop में करोगे, तो बस आपको केवल वहाँ पे click करना है, जो class चलती है उस पे click करना है खुद आप enter कर जाती हो, उसमें कोई की या password की जरुवत नहीं पढ़ती है तो चलिए इसे की साथ आज की वीडियो बंद करते हैं मिलते हैं next important वीडियो के अंदर वीडियो पसंद आईए तो पता ही आपको क्या करना है नहीं पसंद आईए तो भी पता है क्या करना है ठीक है चलिए, बाई दोस्तो